सुनो सुनो सुनो, एक विशेष सूचना जनहित में जारी।
जरा नवीन बाबू को कहीं खड़े कर दीजिए।
जो कोई भी अपने अपने जिलों के कैपिटल यानी राजधानी बताएगा, उनके अकाउंट में अगले 24 घंटे में 15-15 लाख रुपए जरूर आएंगे।
और जिलों के कैपिटल के नाम बोलिए।
<laughs> नहीं, मुझे कुछ नहीं हुआ है, लेकिन MODI JI ने कहा है ना।
और जिलों के कैपिटल के नाम बोलिए।
अब MODI JI ने कहा है तो सही होगा ना, क्यों भक्तों?
अरे यार।
भैया जिलों की राजधानी बता दो, जिलों की राजधानी ढूंढकर प्रधानमंत्री जी को बता दो।
जरा नवीन बाबू को कहीं खड़े कर दीजिए और उनको बिना कागज लिए उनको कहिए कि आप उड़ीसा के जिलों के नाम बोलिए और जिलों के कैपिटल के नाम बोलिए।
इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास।
ऐसे में ये लड़का जो है ना, ये इसने एक बड़ा लॉजिकल सवाल पूछा। देखो थोड़ी सी एक्टिंग की है, लेकिन MODI JI के राज में सब एक्टिंग कर रहे हैं।
तो जो टम्पू वो बता रहे हैं ना, पापा मेरे वहां रुकवा दो, पापा मेरे वहां रुकवा दो, तो टेम्पू रुकवा दो ना, तो पापा टेम्पू रुकवा दे।
पापा अगर वॉर रुकवा सकते हैं तो टेम्पू क्या है
रुकवा देने, तो टेम्पू क्यों नहीं रुकवा रहे? पापा टेम्पू रुकवाओ ना पापा, पापा। तो मोदी
टेम्पो में पैसा आ रहा है, MODI JI के पास ईडी है, सीबीआई है, जांच लगाएं अडानी अंबानी।
नहीं भेजेंगे। सुनिए पहले, वो चाहेंगे ईडी सीडी सब है, सब उन्हीं के पास कैद है। हेलो ईडी वहां जाओ, कहाँ सीबीआई वहां जाओ, ये सब कर सकते हैं, मगर पहले मोदी के भाषा को समझना चाहिए, जनता को समझना कि वो क्या बोल रहे हैं, किस जैसे माइंड कन्वर्ट कर रहे हैं। ये चीज जनता का नहीं समझेगी तो जनता उलझ जाएगी।
नहीं नहीं, मैं व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी की जो पूरी फैक्ट्री सेटअप की गई है उसमें आपने एक गलगोटिया यूनिवर्सिटी तो देख ही ली थी, अब आपके सामने पेश है व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी की एक और शाखा, एमिटी के स्टूडेंट्स।
फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे?
मिस्टर जवाहरलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल।
पता है यार आपको तो है सब पता है।
और आएंगे फेंगे भी नहीं
अभी वाइस प्रेसिडेंट कौन है?
वाइस प्रेसिडेंट अभी के अभी के
अभी हाँ, रिसेंट
अभी के
तो वो 26 जनवरी को क्या हुआ था, इतना तो होगा ना, ये तो पॉलिटिक्स से रिलेटेड भी नहीं है।
हाँ ये बेसिक बेसिक तो मैंने बोला बताया, जैसे गणतंत्र दिवस है वो हमारा सेलिब्रेट करते हैं।
है ना? क्या- क्या- क्या हुआ था 26 जनवरी को? क्या हुआ था? क्या हुआ था उस दिन?
अब उसको हम अब ऐसे जैसे रिपब्लिक डे पे सेलिब्रेट करते हैं।
इन्हें कुछ नहीं पता।
वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कौन है, कुछ पता है?
नहीं, अभी तो कुछ ध्यान नहीं।
प्रेसिडेंट कौन है, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कौन है, कुछ पता है?
नाम उसका नाम नहीं पता है।
आपको?
वाइस प्रेसिडेंट शिट ब्रो नहीं।
हम्म, धनखड़ जी थोड़ी और मेहनत करनी पड़ेगी आपको इन बच्चों के दिमाग में छा जाने के लिए।
उस दिन फोर्टीन अगस्त को तो भारत आज़ाद हुआ था, ये मानते हैं। अच्छा,
14 अगस्त को आजादी मिली थी।
ट्वेंटी सिक्स अगस्त अरे जनवरी को एज ए रिपब्लिक डे मनाते, लेकिन क्या हुआ था फुल नॉलेज नहीं है।
मतलब कौन है प्रेसिडेंट कुछ?
हाँ,
भाई रोल ही नहीं है ना प्रेसिडेंट का, तो करेंगे क्या वो?
वाइस धीरे धीरे आ जाएगा है ना।
मेरे पापा तो उस फील्ड में हैं, लेकिन मुझे हाँ पापा पॉलिटिशियन नहीं है, आरएसएस के वो विभाग कारवां है, उनके अंडर में फोर चार जिला आता है, फोर सिटी आता है।
इलेक्शन पॉलिटिशियन है आप।
तो आपको पता ही होगा आरएसएस ही जब बीजेपी का इलेक्शन होता है तो आरएसएस पूरा मैनेज करता है।
हम्म हम्म, हम्म।
बिना कागज लिए और जिलों के कैपिटल के नाम बोलिए।
इसके पापा आरएसएस में है।
तो पापा उस फील्ड में है, लेकिन मैं अभी उस फील्ड में नहीं हूँ। मुझे
पहले राष्ट्रपति कौन थी?
एक्चुअली हमें पहले राष्ट्रपति कौन सा, मतलब बेसिकली डीप कुछ नॉलेज नहीं जी, उतना मैं पॉलिटिक्स में नहीं हूँ।
अच्छा, इस बारे में नॉलेज नहीं है, बाकी सबके बारे में सब कुछ नॉलेज है इसको। वाह,
फिर
First president of India.
APJ, अरे वो पंडित जवाहरलाल नेहरू।
पहले राष्ट्रपति भी नहीं पता, पहला राष्ट्रपति पता होना, वाइस प्रेसिडेंट कौन है हमारे देश का, ये सब पता होना पॉलिटिक्स होती है। I am not interested in politics, you know, this is so cheap. जिस तरह का ज्ञान न्यूज़ चैनलों पर गोदी मीडिया दे रहा है, जिस लेवल की बात देश के प्रधानमंत्री कर रहे हैं,
बिना कागज लिए और जिलों के कैपिटल के नाम बोलिए।
आज का युवा जिसके ऊपर बहुत आस लगाए बैठे हैं हम सब लोग, वो हमें क्या क्या दिन दिखा रहा है। अच्छे दिन तो आ नहीं पाए, व्हाट्सएप के दिन जरूर आ गए हैं। खैर, एक आपको बहुत दिलचस्प चीज बताऊं। देखिए, अगर ये अगर में ही डील कीजिए क्योंकि ऐसा कभी होने वाला नहीं है। अगर देश के प्रधानमंत्री प्रेस कॉन्फ्रेंस करते तो प्रेस कॉन्फ्रेंस कैसी होती? एक छोटी सी झलक the wire के सौजन्य से हमें श्याम रंगीला ने दी।
नमस्ते जी। पिछले दस सालों से आप सबका इंतजार था कि ऐसा मौका कब आएगा कि मोदी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा। आज आप सब यहाँ पहुँचे हैं, मुझे बेहद खुशी तो नहीं है, लेकिन फिर भी आपको बताइए आपको कैसा लग रहा है।
आपके काल में ही पत्रकारों पर हमला हुआ है। आप प्रेस की आज़ादी को देखिए, हमारा जो इंडेक्स था प्रेस प्रेस फ्रीडम का वो कितना नीचे गिर गया है। पूरे न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशंस पर आपने आतंक निरोधी कानून लगा दिया है, पत्रकार जेल में हैं, जो पत्रकार सवाल पूछ रहे हैं उन पत्रकारों को जेल में डाला जा रहा है, धमकाया जा रहा है। ये सब क्यों कर रहे हैं आप प्रेस की आज़ादी पर हमला?
हमने इतने समय में एक चीज तो ये देख ली कि कौन से पत्रकार असली हैं, कौन से नकली हैं।
हमने जब भी वार्तालाप किया, आमने सामने बैठ करके किया है, हर पत्रकार ने कठिन से कठिन हर प्रकार के सवाल को पूछा है। क्या वो असली पत्रकार नहीं थे क्या, जिनसे मेरी वार्तालाप हुई और उन्होंने मुझसे पूछा कि आप बटुआ लेकर के घूमते हो कि नहीं घूमते हो, आप कितने बजे सोते हो, कितने बजे उठते हो, थकते नहीं है क्या? ये ऐसे सवाल आज तक पूछे नहीं गए थे। इन सवालों के लिए जो हिम्मत चाहिए वो क्या आप लोगों में है क्या?
सर नमस्कार, आपने कहा था कि काला धन की काट करेंगे और काले धन पर लगाम लगाएंगे और फिर जब वो वापस आ जाएंगे तो उसमें पंद्रह पंद्रह लाख लोगों को बांट दिए जाएंगे, लेकिन तमाम आंकड़ों के हिसाब से सारा धन वापस नहीं आया है। तो क्या आप जिम्मेदारी लेते हैं कि पंद्रह लाख रुपए के नाम पर लोगों को छला गया?
देखिए ऐसा है, कैमरा चल रहा है क्या? बंद कर दीजिए थोड़ा इसको। ये वैसे ही वार्तालाप करते हैं। क्या मैं आपको पंद्रह पंद्रह लाख अभी दे दूं तो क्या ये बीच में सवाल डिलीट हो सकता है क्या, या आगे ना पूछा जाए? ऐसे आपको अगर ऐसे चाहिए तो मैं कर देता हूँ। ये थोड़ा सवाल बहुत पुराना सवाल है और इससे बहुत पीड़ा भी होती है।
MODI JI, आपकी पार्टी और आपके नेता और खुद आप लगातार कहते रहते हैं कि आप लोग देश को विश्व गुरु बनाएंगे। ये विश्व गुरु का कॉन्सेप्ट क्या है और आप कैसे साबित करोगे कि भारत विश्व गुरु बन गया है?
ये हुआ ना सवाल, देखिए अभी मोदी आपको बताएगा विश्व गुरु कैसे बना भारत।
थैंक यू श्याम रंगीला। कहीं तो किसी ने तो, MODI JI ना सही पर उनकी आवाज़ में किसी ने तो हमें वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के सुख दिए जो मुझे नहीं लगता कि इस लाइफ में किसी को देखने को मिलेगा। सत्यमेव जयते।